अलकीमपूर मामली दिकल कर लेने या अलकीमपूर दे विच जो कटना वापरी लोकानू चंगी तरह उस कटना दो जानू ने खासत ओर दे होते एक बड़ा स्वाल इस कटना दे विचे खड़ा हो जान दा है कि एक केंद्री मंत्री होन दे नाते उस दे बेटे दे दे हो सकती है कि होने इस केस दे विचे उननों साम मिल सकता है परवार हले उमीद बना के रखन असी एही अपीर करांगे क्योंकि जेड़ा जिस तरीके दिनाल कनूनी टांचा इस विले पार रदा जी जिस तरीके दिनाल दबाव दे वीचा के साइटी बनानी पई उस एसाइट दा कहना कि हाँ यसे गिरफतार ता कीता लेकिन पहली ही पेशी दे वेचे जिस विले एसाइटी रिमांड हासल नहीं कार सकी उस विले कानूनी टांचे दुत्ते भी सवाल खड़े जरूर होए असी इस विले एतियां जरूर रखी है कि बारा तेरा चोदा ते पंदरा क्ट कि असी सोशल मीडिया दोते वाइरल हुई हर एक तस्वीर नूँ खंगालन है हर एक तस्वीर नूँ वारवार वेख के ऐसी तै करना है कि यह तस्वीरां आपस दे वेचे जोड़के की कुछ सी एन क्रेट कर रही हैं हाल फिलाल दे वेचे के ताजा तस्वीरां भी सामने जाने आए ने जिस देविच कोई गडिता नहीं नजर आ रही लेकिन सब तो अंगे चल रहे है उस काफले बंदा जो किसाना अपना प्रोटेस्ट कारेशी किसाना दे काफले देविच सबतों बंदा खड़ था तस्वीरां बना रहे है तो गडियां पिछो लिके दिना ला साकते हैं कि बारा कंटे जांच ने जेकर एक बंदे नों गिरफतार करवा देता जिस्दा गिरफतार होना बेहद उखा लाग रहा सी ता चार दिना दी जांच दे विच्छ एक इस विले दी वड़ी गल एगी है यूपी सरकार दोते काफी प्रेशर यूपी पॉल्स दोते का बात करके भी होए उन्हा किसाना दीनाल वी गाल खी जए जो प्रताख दर्शी सी उन्हा लोकां दीवी गाल केती जए जाया जाना Himself बेधी मवजूद साद इक मीरसाब देशा यह जो चाहरे भी आए दोस्ट सीगा ते जो फॉर्चीनर गड़ी चला रहा है हाल फिलाल देवेचे ताज़ा अपडेट सब तो पहला इही है कि गिरिफतार की ता गया सी जो अशीश मिश्रा उसनों चार दिना दी पुल्स रुमार देटे लिया अगले चार दिन काफी एहम होंगे एहम हो सकते ने सयासी पदर देटे कोई वकलीखET कड़ना आठी जया इस जांच देवेचे टांक तहोड़ा सोचाया है समझेeking जह नहीं कि घ्याँ पाइच देवेचे दखल के पामियों सरकार पख़देटी जयांच दनालिया जही है कि हाने प्हां पाननी stubbornly देटी ऋचन दे लेगई सीनिर एडवोकेट एस पी यादव ने जो जानकारी देती है कि चार दिना तक अशीश यादव तो जिस वेले भी पुछ परताल रमान दे दुरान होईगी अशीश यादव दे वकीला दी एक एन कतार उस दिनाल उस वेले जांच परताल दे विच रहीगी उस दा अशीश या रिमार्ड दे विच किसे त्रीके दी बत्तमीजी या पुल्स देवलोस देट कोई तिशदद कीती जांदी है ता उस दी जानकारी अदालत देविच दिती जा सकी तुन एवी काफी दिल्चस्प है कि रिमार्ड दे विच तुसी कैबिनेट मंतरी दे मुंडे नू लो ते वकील बी मंग रख देन की असी नौ खडी हो आघ द इस वह यसी पंजाब दी गाल कार दे जिस वह यूए-पी अक्ट दे नोजवाना निचा के रमांड देते लिया जान दा तकी ओना पिंड़ा दे नोजवाना थेनाल कोई उना दे लोगील खडा हूंदा रमांड दे समय इस पर कीता जांदा ओई गाला जांदी है सुबह वखरे कानून बखरे सुबह उखरी आ सरकारा कानून तरीक वखरे जिए ठीज थोड़ी गलत है बिल्कुल ते जिकरापा अलोगां देगाल कर लिया जायता हुंद है तुझे पासे जो तो कारवाई समय देखने होंदी जा कैस अधर्यां कि सरकार कारे कमा सब्सक्रावाइगा लिए फृट काट समयन हो घूबाद सब्सक्रावरारा नीं हो दियां और थिखेथ होगन और एसफिकी कारवाई लगाता कई चली यह कनून बेचा को थे लगातार एक गालों थे केंदा रहा कि सबूता नहीं है जर ये को पहलु दो ते जाज करनी है तो उसनों बाद जड़ा लोगा दा गुसा है उसने हपने किस तरी दे दिना रही देखिए क्या किन्हा को नदा जाया जाय जा उन्हों नो नो इनसाफ दी किसान जथे बंदियां दी गवाई देवेची आम लोक वे अपने अपनों महसूस कर देने इसे कार के दर्शकान दास देए कि अठारा अक्टूबर नो लेके एक वड़ी रैली अंदोलन दा प्रबंद कीता गया है जो तकरीबन सुरे दस वजे शुरू होएगी शाम चारवे तक चलेगी लखीमपूर खीरी देवेची किसान से किसान मोर्ची देवलो फैसला लेया गया सी आज ज़ेदा दिन जड़ा ब बीच भी एक आल चनल तो हनू निरंतर अपडेट दिन्दा रेगा देशेरे वाले दिन पीम मोदी अते यूपी दे मुखमंत्री अदेत योगीनाथ दा पुतला फूक्या जावेगा 26 अक्तूबर नू लखनाउ देवेचे महापंचायत दा सद्धा भी सियुक्त किसान मोर्ची देवलो दता होया तो हनू चेता होएगा मुझफर पूर्दी महापंचायत तो हनू चेते होईगी करनाल देवेचे महापंचायत होई लखनाउ देवेचे यूपी सूबे देवेच वापर यी लखीम पूर्दी कटना तो बाद हुन यूपी दी ही राज्तानी देवेच उतर के किसान अपना शक्ती प्रदर्शन भी करनगे अते सरकार दे खलाप रोसा भी जाहर करनगे कि चार तो पांच दिना दी देरी किस तरीक के दिना किना के दिना देखन के समाध अचेगा कि नीक कनून देवते पांगर राख देने कि नीक सजा मिल दिया उनवाले समय देवेच